हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to Job University. मैं प्रकाश। SSC JE की एडमिट कार्ड रिलीज हो गई है। एडमिट कार्ड की डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाके अपनी एडमिट कार्ड देख सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। देखिए, एग्जाम डेट्स की बात करें तो जैसा कि पहले ही इसकी इन्फॉर्मेशन थी, एग्जाम 14 से 16 नवंबर के बीच होने वाली है। तो अभी से लेकर फाइव डेज़ का आपके पास समय है, लगभग फाइव सिक्स डेज़ का आपके पास समय है। तो इन फाइव सिक्स डेज़ में आपकी क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए उसके बारे में बात करेंगे। और जैसे कि हमने देखा कि इस बार बहुत सारे एप्लीकेशंस को रिजेक्ट कर दिया गया है, बहुत सारे फॉर्म्स को रिजेक्ट कर दिया गया है। तो अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है, रिजेक्ट कर दिया गया है एसएससी के द्वारा, तो आपको क्या चीज़ें करनी चाहिए, क्या क्या चीज़ें हैं जो आप कर सकते हो, उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इन फाइव सिक्स डेज़ में आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। तो नॉर्मली हम क्या करते हैं ना कि हमेशा लगातार पढ़ाई करते रहते हैं, सोचते हैं कि एग्जाम के लास्ट डेट तक पढ़ाई करना है, लेकिन ये चीज़ आप बिल्कुल ही मत करना। जो आपने पढ़ा हुआ है, आपने मे बी शॉर्ट नोट्स वाला बनाए हुए होंगे, फॉर्मूला की एक लिस्ट बनाई होगी, तो उससे अच्छे से रिवाइज करना। खास करके जीके के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना, क्योंकि जीके एक बहुत बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर हो जाता है। सारे टॉपिक्स तो हम पढ़ लेते हैं, लेकिन जीके में जब क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो जीके से कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी पूछ दिए जाते हैं, या करंट अफेयर्स वाला पार्ट पोर्शन पूछ दिया जाता है, या फिर जो स्टैटिक वाला पोर्शन रहता है, कुछ ऐसे क्वेश्चंस रहते हैं जो एक बार तो हमने पढ़ा रहता है, लेकिन रिवीजन ना होने के कारण फिर हमें याद नहीं आता है एंड उसके कारण फिर मिस्टेक हो जाती है। तो ये गलती आपको नहीं करना है। तो जो भी आप पढ़ रहे हो पूरा अच्छे से रिवाइज करो। ये फाइव डेज सिक्स डेज है, इसमें बस आपको जो आपने पढ़ा हुआ है उसे रिवीजन करना है और एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं करना है, कोई नया एक्सपेरिमेंट वगैरह नहीं करना है। दूसरी चीज़ है कि प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस है वो आप ज़रूर देख लेना। आपने ऑब्वियसली प्रैक्टिस उससे ज़रूर की होगी, तो एक बार ज़रूर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देख लेना, खास करके जो नॉन टेक्निकल वाला सेक्शन है वो आप ज़रूर एक बार देख लेना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है प्रैक्टिस। तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस कैसे करना है? प्रैक्टिस के लिए आपको केवल मॉक टेस्ट देना है। तो अभी से लेकर सपोज आपके पास फाइव डेज सिक्स डेज का समय है, तो हर दिन आप टारगेट रखो कि एक मॉक टेस्ट आपको ज़रूर देना है। और जब आप मॉक टेस्ट दोगे तो पूरा जो आप इन्वायरमेंट रहेगा, पूरा माहौल रहेगा, वो एग्जाम जैसा होना चाहिए, यानी कि कोई डिस्टर्बेंस नहीं होनी चाहिए। और जब आप मॉक टेस्ट दे रहे हो तो अगर जैसे टू आवर्स का एग्जाम होने वाला है तो टोटल आपको टू आवर्स बैठना है एंड फिर उसमें देखना है कि टू आवर्स में आप कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर रहे हो, कितना सही हो रहा है, कितना गलत हो रहा है। यानी कि एग्जाम देने के बाद आपको 15 से 20 मिनट्स देकर एनालाइज भी करना है कि आपने कहाँ कहाँ मिस्टेक की, कौन कौन से टॉपिक्स हैं जहाँ आप इंप्रूव कर सकते हो, और उसके ऊपर आपको ध्यान देना है। और खास करके जो ऑल इंडिया लेवल पे जो मॉक टेस्ट होते हैं, फ्री मॉक टेस्ट होते हैं, वो आप ज़रूर अटेम्प्ट करना। एक फ्री मॉक टेस्ट मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये ऑल इंडिया लेवल पे होने वाला है, ये इंजीनियर्स एकेडमी कंडक्ट करा रहा है। टेंथ नवंबर को ये मॉक टेस्ट होने वाला है। और अगर आपने SSC JE की फॉर्म फिल की हुई है, सिविल, इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल किसी में भी, तो आप इस मॉक टेस्ट को दे सकते हो। और ये मॉक टेस्ट कंप्लीटली फ्री है, तो आप अटेम्प्ट जरूर करना। इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दे रहा हूँ, आप वहां जाके रजिस्टर कर सकते हो एंड टेंथ नवंबर को मॉक टेस्ट दे सकते हो। चलिए बात करते हैं उन कैंडिडेट्स के बारे में जिनकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया गया है, जिनके फॉर्म्स रिजेक्ट हो गई हैं। तो देखिए, एसएससी ने ऑलरेडी अपने इंस्ट्रक्शंस क्लियर कर दिए थे कि जो आपकी फ़ोटो रहेगी वो बिल्कुल भी ब्लर्ड नहीं होनी चाहिए, और साथ ही साथ स्पेक्स अगर आपने लगाया हुआ है तो वो एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी जाएगी। वो उन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया था कि आप जो फोटो खिंचवाओगे उसमें स्पेक्स नहीं लगा रहना चाहिए, लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट्स ने ये गलती की है। दूसरी मिस्टेक ये हुई थी कि सिग्नेचर जो है वो ब्लर्ड है, बहुत सारे कैंडिडेट्स की जो सिग्नेचर है वो ब्लर्ड है, जिसके कारण फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया गया है। अब इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है? तो सबसे पहला सॉल्यूशन तो ये है कि आपका जो अभी एप्लीकेशन आपका जो आ रहा है जिसमें रिजेक्टेड दिया हुआ है, किस रीज़न से रिजेक्टेड है, वो आप पहले तो उसका प्रिंट आउट ले लो। और डायरेक्टली आपको जाना है कहाँ, आपको डायरेक्टली जाना है जो एसएससी की रीजनल ऑफिस है या फिर हेडक्वार्टर के अगर आप नज़दीक रहते हो तो वहाँ पे आप जाओ एंड आपकी जो प्रॉब्लम है वहाँ पे आप बताओ, उसका सॉल्यूशन वहीं हो सकता है। इसके अलावा आप मेल लगातार करते रहो एंड कॉल ज़रूर करो, डायरेक्टली कॉल करो। अगर सपोज आप नहीं जा सकते हो हेडक्वार्टर या फिर आप नहीं जा सकते हो रीजनल ऑफिस, तो आप कॉल जरूर करो और मेल जरूर करो। इसका कोई ना कोई सॉल्यूशन वो जरूर निकालेंगे, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स की फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया गया है। अगर दो चार लोगों की एप्लीकेशन रिजेक्ट होती है तो वो फिर कुछ रीज़न हो सकता है, छोटा मोटा रीज़न हो सकता है, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट्स, जैसे अब मैं खुद स्पेक्स लगाता हूँ तो नॉर्मली मेरी जितनी भी फोटोज़ है सारे में स्पेक्स लगा हुआ है, तो अब वैसे फोटो को, जबकि फोटो क्लियर होने के बावजूद बहुत सारे कैंडिडेट्स का है कि फोटो बहुत क्लियर है लेकिन फिर भी उसे रिजेक्ट कर दिया गया है, बस इसलिए क्योंकि उन्होंने स्पेक्स लगाया हुआ था फोटो में। तो ये बहुत ही बेकार सा रीज़न है हालांकि, लेकिन अब एसएससी ने जो रूल बनाया है उसे ही फॉलो करना है। तो इसके लिए फिर ये ऑप्शन हो सकता है कि वो मे बी कुछ दिन के लिए, एक दो दिन के लिए पोर्टल को फिर से ऑन कर दे और वहाँ पे जाके आपकी फ़ोटो की प्रॉब्लम है या फिर सिग्नेचर की प्रॉब्लम है तो उसे आप फिर से अपडेट कर सको, चेंज कर सको। तो ये एक ऑप्शन हो सकता है, बट इसके लिए आपको अपनी तरफ से मेहनत करना होगा, अपनी तरफ से आपको स्टैंड लेना होगा और जाके बस ये दो तीन ऑप्शन आपके पास बचते हैं, या तो आप कॉल कर लो या फिर आप ईमेल करो या फिर आप फिजिकली वहाँ चले जाओ जो रीजनल ऑफिस है या फिर हेडक्वार्टर एसएससी के, वहाँ पे आप चले जाओ एंड वहाँ पे जो भी कंसर्न अथॉरिटी रहेगी, कंसर्न पर्सन रहेंगे, उसके साथ आप बात कर सकते हो, उनके साथ आप बात कर सकते हो। और एसएससी जेई के लिए अच्छे से प्रिपरेशन करते रहो, तैयारी करते रहो, एग्जाम के लिए ऑल the best.